आज शनिवार्थ भारत के लिए V-day है V-day यानी की वाक्सिन दे आज भारत कोरोनों के खलाफ जीत हासल करने का अभियान की शुरुबात करने वाला है जिसके लिए आज पूरे देश में लोगने कमर कस रखी है कोरोना में हमारी की दौरान कई बार देश को संबोधत कर चुके प्रधानुंत्री नरिदमोदी दुनिया के सब सब बड़े वाक्सिनेशन प्रोग्राम को लॉंच करेंगे उत्रप्रदेश में कोविट के टीका करण की तैयारियां पूरी हो चुकी है 317 सेंटर्स पर 31,700 करीमियों को पहले दिन ये ठीका लगना है इस वक्त हम मौझूद हैं आमदापाद के सिविल अस्पिताल में जहां पे वैक्सिनेशन ड्राव चलेगा और यहीं पे प्रदान मंतरी नरेंद्र मोधी के जरिये जो हेल्थ वर्कर को टीका दिया गया है उनके साथ बाठीट भी की जाएगी तो यह सबसे बड़ी अस्पिताल है जहां पे 7,000 से लेके 10,000 जितने जो हेल्थ के करमचारी है वो यहां पे काम करता है सबसे एहम रहेगी इस जगह पे जो वैक्सिनेशन का काम होगा और यहां पे ऑब्जुवेशन रूम बनाया गया है प्याम मोधी सुभा वैक्सिनेशन ड्राइव का शुबारम करेंगे और फिर देश भर में वैक्सीन लगाई जाने लगेगी सबसे पहले एक करोड़ साथ लाख करमचारियों को टीका लगेगा जो जरूरी सेवाओं से जुड़े हैं इसमें क्यामल लाख 82 हजार से ज्यादा हेल्थ वरकर्स हैं 4 लाख 31 हजार से ज्यादा सुरक्षा करमी एक करोड़ तीन लाख 66 हजार सोशल वरकर्स और एक लाख 5 हजार से ज्यादा पोस्टल सेवाओं से जुड़े करमचारी शामिल हैं जिने पहले दिन वैक्सीन लगाई जानी है उन्हें मॉबाइल पर वैक्सीन सेंटर पहुँचने का मेसेज मिल चुका है ये वो योधा हैं जिन्होंने अपनी जान की परवाह किये बगैर देश के प्रती अपनी ड्यूटी ने भाई उन्हे पहली वैक्सीन मुबार्ख हो दुनिया का सबसे बड़ा वैक्सीन अभियान अब भारत में शुरू होने जा रहा है और इसके पहले चरण में आप देखेंगे किस तरीके से जो हमारे करोना वारियर रह चुके हैं हेल्थ केर वर्कर्स को वैक्सीनेट किया जाएगा हम इस वक्त दिल्ली स्टेट कैंसर इंस्टिटूट हॉस्पिटल के वैक्सीनेशन सेंटर में आपको दिखा रहे हैं ये लास्ट मोमेंट प्रेपरेशन जो यहाँ पर चल रही है बात करते हैं इस वक्त दॉक्त प्रग्या शुक्ला से जो यहाँ पर नोडल इंचार्ज भी है वैक्सीनेशन की और हमें पता चला है कि यह वैक्सीन भी लेंगी मैंने यह वालेंटियर किया है यह अपने इंस्ट्यूट का फर्स्ट वैक्सीन शॉट लेने का और जो उसके पीछे रीजन है वो यह है कि अगर मैं लूँगी तो मैं अपने स्टाफ में एक बहुत ही क्लियर मेसेज दे पाऊंगी कि यह सेफ है और यह लिया जा सकता है इस सभी राज्यों और केंद्र शास्तित प्रदेशों में कुल 3,006 vaccination centers बनाए गए हैं हर center पर 100 लोगों को ठीका लगाये जाएगा पहले दिन खरीब 3,005 स्वास्त कर्मियों को वैक्सीन लगाई जाएगी इसके लिए देश के कोने कोने में वैक्सीन पहुंच चुकी है और प पहला टीका लगने वाला है बिहार में और दोनों I G I EMS में काम करते हैं तो हम पिला बैके हैं इसको टीका लगेगा हम तो यह बोलेंगे कि डर के आगे जीत हैं दिल से डर निकाली है और टीका लगवाई है देश में जुलाई तक 30 करोड लोगों को वैक्सीन लगाये जाने की तैयारी है लेकिन अभी फोकस वैक्सीन डे को सफल बनाने पर है दिली में पहले दिन 8100 लोगों को टीका लगेगा उत्तर प्रदेश में पहले दिन 31100 लोगों को टीका लगाये जाएगा मध्य प्रदेश में 15,000 लोगों को टीका लगेगा राजस्थान में 16,000 लोगों को पहले दिन टीका लगेगा माराश्य में 50,000 लोगों को वसकीन लगाई जाएगा इसके बाद जैसे जैसे दिन भी देंगे Vaccination Drive को तेज़ किया जाएगा मेगा लॉंचिंग डेट के लिए जार्खन में भी तैयारियां पूरी की जारी इस वक्त सदर अस्पताल में हम है और पाइनल टच दिया जा रहा है तैयारियों को लेकर जाय जा ले रहे हैं जो जिला प्रसासन के लोग हैं डी सी एस पी तमाम लोग यहां पे हैं फ्लॉलेस हो यह कैंपेंड बिल्कुल उसके लिए जो है कमर कसा है प्रसासन ने चंडिगड में तमाम तरहे की तैयारियां पूरी कर ली गई है यहां पर यह बड़ी LCD लगाई गई है किस तरीके से टर्न करना है नीचे यह निशान लगाए गए है कोवीड-19 का तीका सुरक्षित है तीका करण करवाने के लिए पंजी करण पहले अनिवार्य है उसके साथ क्या का चाहिए आधार कार्ड वोटर आईडी कार्ड और क्या क्या जो है आपको पहचान पत्र चाहिए वो सारी जानकारिया यहां पर लिखी गई है आप देख सकत में अभी किसी को वैकसीन चुनने का विकलप नहीं मिलेगा, वैकसीन लगवाना स्वेकशिक है यानि वैकसीन लगवानी है या नहीं ये आप खुद तैंगरेंगे, वैकसीन की एक डौस लेने के बाद 28 दिन में दूसरी डौस लेनी होगी और सबसे महतोपॉण बाद, वै सेखले मैं कहता था डवाई नहीं तो डिलाई नहीं लेकिन अब मैं फिर से कहरा हूं दवाई भी और कड़ाई अधियार यानि वैक्सीन की शीशियां भी तयार है। बहुत सारी ऐसे इलाके जहां पर 2-3 मीटर की विजिबिलिटी बची है। अधियार में आज पर से घना कोहरा चाया हुआ है। चलेंगे सीता सुशान्त हमारे से होगी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। इलाके में जहां पर तकरीबन तकरीबन 10-15 मीटर विजिबिलिटी जो है वो इस वक्त जो है वो नजर आई है। ताकि दिल्ली में तापमान में पिछले कई दिनों से लगा था जिस तरीके से गिरावर देखी जाए थी उसमें अगत कहा जाया थोड़ी रहात है। आज तापमान जो है वो 9 डिगरी के असपास जो है वो दर्श किया गया है क्योंकि पिछले कई दिनों से जो तापमान था अगर कहा जाये तो 3 डिगरी तक पहुचा था लेकिन उससे रहा जरूर मिलिया लेकिन जिस तरीके से गने कोरे की चादर पूरी दिल्ली NCR के अंद बचना है क्योंकि गना कोरा काफी जादा है और ऐसे में कोई दुरगटना ना हो ऐसे में बचने के लिए अगर आपको चाहिए तो घरों से बात कम से कम निकले इस बात का खयाल बिल्कुल लोगों को रखना चाहिए और इसलिए बार बार हम भी बता रहा है और ये सीधा एक्सपिरियंस भी सुषांत अपना शेयर कर रहे हैं मैं भी लगतार आपको बता रही हूँ किस तरीके से कोरे से दो चार हम होकर सुबा सुबा दफ्तर देखे मौसम विभाग की माने तो उनका साफ तोर पर ये कहना है कि अगले दो से तीन दिन तक इसी तरीके का कोरे की चादर जो है वो दिली एंसियार के अंदर बनी रहेगी और इसके साथ साथ शीत लहर जो है वो थोड़ी सी कम रहेगी उसके बाद एक बार फिर शीत लहर जो है वो बना रहेगा अगर बात करें दिली के अंदर तो यह रियरी आधि थे वहाँ पर इस तरीके का कोरा सुभा के वक्त दिखाई देता था लेकिन आज अगर बात की जाये तो हर चोटे मूटी कलोनी से लेकर के में रोड सग, रिंग रोड सग इसी तरीके का जो कोरा है वो नजर आ रहा है और विजिबिल्टी बेहत कम है काफी कम विजिबिलिटी सुशान्त अपने क्यामरे से दिखा रहे थे हमको तो बहुत जरूरी ना हो तो घरों से बाहर ना निकले कोरा चटने का इंतजार करें अब इसी के साथ हम आपको दिखा देते हैं पहाडों का हाल क्या है क्योंकि लगातार पिछले एक पक्वाडे की बात करें तो बर्फ बारी वहाँ पर होती जा रहे है जिसका नतीजा ये है कि पारा गिरता जारा माइनस तक पहुँच गया है डल जील जम कर बर्फ का दरिया बन गई है और लद्दाख की अगर बात करें तो पारा माइनस 30 टिगरी तक पहुँच गया है हालात क्या है बता रहे हैं अश्रफानी आम लोग समझते हैं कि शायद यहां लद्दाख में लाइन आफ एक्च्वल कंट्रोल पर इतनी ज्यादा बरबारी नहीं होती है यहां ठंड भी ज्यादा नहीं होती होगी लेकिन ठंड का अंदाजा आप इस दरिया से लड़ा को हैं यह पूरा एक दरिया है जो पूरी तरह से जम चुका है और यहां पर अब पानी का जो बहाव है वो ना के बराबर है और पूरा जो है यह दरिया अब बरफ के दरिया में बदल गया है यह सिर्फ इस दरिया की कहानी नहीं है बलकि जितने भी यह लड़ा च्छेतर में दरिया होते हैं वो सर्गियों के दोरान पूरी तरह से जम जाते हैं और उन पर फिर आसानी से चला जा सकता है यहां तक कि दरियाओं के उपर से गाड़िया भी चलाई जाती है इस वक्त भी अगर यहां की बात करें तो तापमान इस वक्त यहां पर मैनस बीस डिग्री है जो रात में लुड़कर मैनस पैंटीस तक चला जाता है लेकिन इस के चलते जो है पूरी तरह से जन्जीवन थम जाता है फिर चाहे आम लोगों का हो कोई आवाजा है दुशी न नहीं है चलना फिरना मुश्किल हो जाता है और उसके लिए भी जो है कहीं न कहीं लोगों को जूजना पड़ता है और यही कारण है कि सर्दियों में इस पूरे छेतर में जेना किसी बड़ी इंतिहान या किसी बड़ी चनोती से कम नहीं लोफाहमेंट के साथ अश्रफवा जनवरी की बात करें तो किसान क्या करेंगे 17 जनवरी को किसान क्या करेंगे 18 जनवरी को सुप्रीम कोट में क्या होगा इन सब के साथ साथ देखिए आंदोलन कहां तक पहुचा जस कत्ता साय अब भी आंदोलन तीन किरदार समाधान से जुड़े हैं सरकार सुप्रीम कोट और किसान सरकार से नौवेदार की बातचीत में हल नहीं निकला अगली बातचीत 19 जनवरी को सुप्रीम कोट से बनाए गई कमेटी के चार सदस्यों में से एक सदस्य ने कमेटी छोड़ दी किसानों ने कहा सरकार से बात करेंगे कमेटी से नहीं और किसान खुद अब भी कानून रद करने की मांग के साथ है 26 जनवरी को दिल्ली में ट्रैक्टर परेड निकालने की तै जान आज फिर इस बात पर आड़े रहे कि तीनों कानूनों को रद किया जाए वापिस किया जाए तभी यह अंदोलन खत्म होगा चर्चा निर्णायक मोड़ पर नहीं पहुच पाई और उसके बाद यूनियन और सरकार दोनों ने मिलकर ये तै किया कि 19 जनवरी को दोपेर 12 बजे पुना चर्चा करेंगे कि मुझे आसा है कि जो चर्चा आज हुई है यूनियन्स को चर्चा को आगे बढ़ाने का प्रेत्न करेंगी यह उम्मेद है कि फर्वरी में जाके इसका कुछ संसोदन की तरफ सरकार जाएगी समाधान की दूसरी कोशिश सुप्रीम कोड की तरफ से बनाई गई चार सदस्यों की कमेटी को करना है जिसके सदस्यों के कानून के समर्थन में होने का मान कर किसान भरोसा ही नहीं कर रहा है उसी कमेटी के एक सदा से वुपिंदर सिंगमान ने खुद को अलग कर लिया तीसरी खबर यह कि किसान अभी दिल्ली में 26 जन्वरी को ट्रैक्टर परेट की तैयारी कर रहे हैं दिल्ली में रोके जाने पर बैरिकेड हटाने के लिए ट्रैक्टर्स को अलग तरीके से सुरक्षा कवच देने जैसा मौडिफाई करा गया पंजाब हरियाना के कई गामों से साथ हजार ट्रैक्टर लेकर दिल्ली आने का रिहरसल चल रहा है सुमवार को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होनी बाकी है संगरूर से मंजीत सहगल और चंडीगर से सत्यंद्र चौहान के साथ अशोक सिंगल दिल्ली आज तक आज सुनिवार का दिन भारत के लिए बेहे दहम है क्योंकि आज के दिन को हम कहेंगे वीडे वीडे यानी की वाक्सीन दे और आज से भारत कोरोना के खलाव जीद हासल करने के अभियान का शुबारम कर रहा है जिसके लिए पूरा देश कमरकस चुका है तक्यार है कोरोना महामारी के दौरान कई बार देश को संबोधत कर चुके प्रधानमुच्री नैरिद मोदी दुनिया के सबसे बड़े वाक्सिनेशन प्रोग्राम को लाँच करेंगे आखिरकार वो घड़ी आही गई जिसका पूरे देश को बेसबरी से इंतजार था जब भारत में होगा शुभारम दुनिया के सबसे बड़े वैक्सिनेशन प्रोग्राम का जिसकी पूरी तयारी करके बैठा है हिंदुस्ता उत्रपदेश में कोविट के टीका करण की तयारियां पूरी हो चुकी हैं पर कुल लगबग साड़े आठ हेल्थ वरकर्स का रजिस्ट्रेशन है जिसमें तीन सो सत्रा सेंटर्स पर एकत्तीस हजार साथ सो करीमियों को पहले दिन ये ठीका लगना है इस वक्त हम मौझूद है आमदापाद के सिविल अस्पिताल में जहां पे वैक्सिनेशन ड्राव चलेगा और यहीं पे प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी के जरिये जो हेल्थ वरकर को टीका दिया गया है उनके साथ बाच्चीत भी की जाएगी आमदापाद के सिविल अस्पिताल की बात की जाए तो यह सबसे बड़ी अस्पिताल है जहां पे साथ हजार से लेके दस हजार जितने जो हेल्थ के करमचारी है वो यहां पे काम करते हैं तो सबसे एहम रहेगी इस जगह पे जो वैक्सिनेशन का काम होगा और यहां पे भर में वैक्सीन लगाई जाने लगेगा सबसे पहले एक करोड़ साथ लाख करमचारियों को टीका लगेगा जो जरूरी सेवाओं से जुड़े हैं इसमें क्यामल लाख 82 हजार से ज्यादा हेल्थ वर्कर्स हैं 4 लाख 31 हजार से ज्यादा सुरक्षा कर्मी एक करोड़ तीन लाख 66 हजार सोशल वर्कर्स और एक लाख 5 हजार से ज्यादा पोस्टल सेवाओं से जुड़े करमचारी शामिल हैं जिने पहले दिन वैक्सीन लगाई जानी है उन्हें मॉबाईल पर वैक्सीन सेंटर पहुँचने का मिल चुका है यह वो योधा है जिन्होंने अपनी जान की परवाह किये बगैर देश के प्रती अपनी ड्यूटी ने भाई उन्हें पहली वैक्सीन मुबार्ख हो दुनिया का सबसे बड़ा वैक्सीन अभियान अब भारत में शुरू होने जा रहा है और इसके पहले चरण में आप देखेंगे किस तरीके से जो हमारे करोना वारियर रह चुके हैं हेल्थ केर वर्कर्स को वैक्सीनेट किया जाएगा हम इस वक्त दिल्ली स्टेट कैंसर इंस्टिटूट हॉस्पिटल के वैक्सीनेशन सेंटर में आपको दिखा रहे हैं यह लास्ट मोमेंट प्रेपरेशन जो यहाँँ पर चल रही है बात करते हैं इस वक्त दॉक्टर प्रग्याशुकला से जो यहाँँपर नोडल इंचार्ज भी है वैक्सीनेशन की और हमें पता चला है कि यह वैक्सीन भी लेंगी मैंने ये volunteer किया है ये अपने institute का first vaccine shot लेने का और जो उसके पीछे reason है वो ये है कि अगर मैं लूँगी तो मैं अपने staff में एक बहुत ही clear message दे पाऊंगी कि ये safe है और ये लिया जा सकता है इसमें डरने की कोई जरुवत नहीं है जो nursing staff है बहुत ही important backbone माना जाता है इनको अस्पताल का मैंडम आपका भी list में नाम है क्या आप वैक्सिन लेने के लिए तयार है हाँ जी कोई डर कोई मन में हाँ थोड़ा सा डर है वागर डर के आगे एक जीत होती है सभी राज्यों और केंद्र शास्तित प्रदेशों में कुल 3006 vaccination centers बनाए गए हैं हर center पर 100 लोगों को ठीका लगाये जाएगा पहले दिन खरीब 3 लाख स्वास्त कर्मियों को वैक्सीन लगाई जाएगी इसके लिए देश के कोने कोने में वैक्सीन पहुंच चुकी है और पहले दिन जिन्हें सबसे पहले वैक्सीन लगाई जानी है उनको निमंतर पत्र भी प्राप्त हो चुके हैं हमारे साथ इस वक्त दो स्वास्त कर्मी मौजूद है जिन्हें कल पहला टीका लगने वाला है बिहार में और दोनों आईजी आईएमस में काम करते हैं इंद्रा गांधी इंसिट्टूट और मेडिकल साइंसेज में है देश में जुलाई तक 30 करोड लोगों को वैक्सीन लगाए जाने की तैयारी है लेकिन अभी फोकस वैक्सीन डे को सफल बनाने पर है दिली में पहले दिन 8100 लोगों को टीका लगेगा उत्तर प्रदेश में पहले दिन 31100 लोगों को टीका लगाए जाएगा मध्य प्रदेश में 15000 लोगों को टीका लगेगा राजस्थान में 16000 लोगों को पहले दिन टीका लगेगा महाराश्र में 50,000 लोगों को वैक्सीन लगाई जाएगा इसके बाद जैसे जैसे दिन भीतेंगे वैक्सिनेशन ड्राइब को तेज किया जाएगा मेगा लॉंचिंग डेट के लिए जारखन में भी तैयारियां पूरी की जा रही है इस वक्त सदर अस्पताल में हम हैं और फाइनल टच दिया जा रहा है तैयारियों को लेकर जाएजा ले रहे हैं जो जिला प्रसासन के लोग हैं डीसी एसपी तमाम लोग यहां पे हैं फ्लॉलेस हो यह कैंपेंड बिल्कुल उसके लिए जो है कमर कसा है प्रसासन ने चंडीगड में तमाम तरहे की तैयारियां पूरी कर ली गई है यहां पर यह बड़ी LCD लगाई गई है किस तरीके से टर्न करना है नीचे यह निशान लगाए गए है COVID-19 का तीका सुरक्षित है तीका करण करवाने के लिए पंजीकरन पहले अनिवार्य है उसके साथ क्या का चाहिए आधार कार्ड, वोटर आईडी कार्ड और क्या क्या जो है आपको पहचान पत्र चाहिए वो सारी जानकारिया यहां पर लिखी गई है आप देख सकते हैं यह COVID-19 vaccination center यहां पर specially बनाया गया है vaccination day से पहले कुछ नियम और शर्ते भी है जिने समझना जरूरी है ताकि कोई confusion ना रहे जैसे पहले चरण में अभी किसी को वैक्सीन चुनने का विकल्प नहीं मिलेगा वैक्सीन लगवाना स्वेक्षिक है यानि वैक्सीन लगवानी है या नहीं यह आप खुद नहीं करेंगे वैक्सीन की एक डोस लेने के बाद 28 दिन में दूसरी डोस लेनी होगी पहले मैं कहता था दवाई नहीं तो डिलाई नहीं लेकिन अब मैं फिर से कह रहा हूँ दवाई भी और कड़ाई भी मैदान यानि वैक्सिनेशन सेंटर्स तयार हैं हतियार यानि वैक्सीन की शीशियां भी तयार हैं कोरोना वारियर्स यानि हेल्थ केर वर्कर्स मोर्चा सम्हाल चुके हैं कोरोना के खिलाफ भारत के निरणायक युद्ध का शंखनाद होने ही वाला है कोरोना वैक्सिन के डिगा करण के अशुबारम से आज प्रुधान मुच्री नहरेंद मोदी भी वर्चुल तोर पर जुड़ेंगे और वहीं वाक्सिनिशन सेंटर्स पर तयारियां जोरदार हैं जन लोगों को आज कोरोना वैक्सिन का ठीका लगाया जाएगा उनके लिए कई जगों पर बकाईदर रेट कापिट बिचा गया है जबकि कहीं कहीं पर वैक्सिनिशन सेंटर्स को फूलो और गुबारों से सजा गया है और इसी को देखकर अंदास लगाया जा सकता है कि आखिर कोरोना महामारी की दवा पाकर अब लोगों में कितना उल्लास है हलाकि प्रधानुचिन नरिद मोदी ने वाक्सिन के खुशी में लापरवाही नहीं होने की चतापनी भी दी है रहाजा जरूरी हिदायतों का ध्यान रखना भी बहुत जरूरी होगा ताकि सहत मंद रहे सके और कोरोना की चपेट में न आए सुबा सुबा में अभी के लिए बस अपना ही देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए देखते रहे आज तक अब सब्सक्राइब करना ना भूले